My dear friends, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे चैप्टर वन Inspection, जो आपकी बुक है inspection and quality control subject है। पहला चैप्टर Inspection है, उसी को डिस्कस करेंगे आज की क्लास में। तो सबसे पहले बात करते हैं Inspection and quality control. अगर inspection and quality control production में अप्लाई करेंगे तो उसकी वजह से स्टैंडर्डाइजेशन क्रिएट होगा, स्टैंडर्डाइजेशन बनेगा, जिसकी वजह से कंसिक्वेंटली रिजल्ट क्या आएगा स्टैंडर्डाइजेशन का, इंटरचेंजेबिलिटी आएगी आइटम्स में। तो ये पूरी लाइन का मीनिंग क्या है, Inspection लेके आएँगे। Inspection का मतलब चेकिंग करना कि सेम, अ, शेप का, साइज का जो मटेरियल है, आइटम बनाया है, क्या वो एज पर दी रिक्वायरमेंट या एज पर दी स्टैंडर्ड है या नहीं है। Quality control में देखते हैं कि फ्यूचर तक, यानी कि, अ, कहने का मतलब ये है कि Inspection तो पास्ट को डील करता है, Quality control प्रेजेंट को देखता है। पास्ट में क्या हमने किया है, वो सही किया है या नहीं किया है, वो डील करता है Inspection। पास्ट का मतलब कि अभी मशीन ने कुछ काम किया है तो काम होने के बाद हम Inspection करते हैं, चेकिंग लेते हैं कि क्या वो सही है या नहीं है। तो अलग-अलग मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट और जो सब चीज़ें होती हैं Inspection के लिए यूज़ करी जाती हैं। लेकिन Quality control क्या होता है, क्वालिटी को कंट्रोल करना, अभी क्वालिटी कैसी है प्रेजेंट में, वो आता है प्रेजेंट से डील करता है। तो कहने का मतलब ये है कि Inspection and quality control लेके आएँगे तो उसके वजह से प्रोडक्ट हमारा स्टैंडर्ड बनेगा, स्टैंडर्डाइजेशन होगा। स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब ये है कि हमारा आइटम जो बन रहा है वो सेम, यानी कि उसका एक साइज है, वो स्टैंडर्ड साइज है। और इंटरचेंजेबिलिटी का मतलब ये है कि अगर एक कंपनी ने, एक फैक्ट्री ने एक से एक साइज का नट एंड बोल्ट कुछ भी बना लो, जैसे नट बनाया, then दूसरी कंपनी उसी साइज का बोल्ट बनाएगी, तो वो अगर एक साथ लेके आएँगे, असेंबली करेंगे, तो वो फिट हो जाना चाहिए। यानी कि अगर दो कंपनी अलग-अलग हैं, ये दो, एक पार्ट ये बना रही है, एक पार्ट ये बना रही है, बट दोनों की असेंबली जब करेंगे वो हो जानी चाहिए। इसका मतलब होता है इंटरचेंजेबिलिटी। कहीं का प्रोडक्ट कहीं पे यूज़ कर लो, किसी भी कंपनी का है, अगर वो सेम, अ, साइज का है, साइज उसका सेम है, स्पेसिफिकेशन सेम है, तो वो दिक्कत नहीं आएगी यूज़ करने में, सेम वर्क देगा।
तो Inspection Quality control अगर बात करें तो क्या है, मेज़र करता है what the standard of measurement, यानी कि what are the standard of measurement. अगर Inspection और Quality control लेके आएँगे तो उसका मतलब ये है कि हमें पता लगेगा Measurement के स्टैंडर्ड्स क्या-क्या हैं। अब Measurement क्या है? Measurement बेसिक पर यानी कि बेसिक पर्पस Measurement का ये है, ये पता लगाना, डिटरमाइन करना कि कंपोनेंट जो बना है, जो कंपोनेंट मैन्युफैक्चर्ड हुआ है, उसकी जो रिक्वायरमेंट यानी कि जो मैन्युफैक्चरिंग रिक्वायरमेंट है वो एज पर द स्पेसिफिकेशन है या नहीं। जब मेज़र करेंगे तो उसको एज पर द ड्राइंग जो बनाई है उसी के अकॉर्डिंग तो मेज़र करेंगे। मेज़र करने के बाद उसे चेक करेंगे कि क्या वो एज पर द ड्राइंग है या नहीं है। तो Measurement क्या देता है? Measurement of a given quantity is essential as an act और result in comparison between quantity, यानी कि, अ, यानी कि जो, अ, क्वांटिटी जिसका मैग्नीट्यूड हमें पता है उसके साथ में कंपैरिजन करने के लिए यूज़ होता है। और ये, अ, प्री डिफाइंड स्टैंडर्ड्स होते हैं। कहने का मतलब ये है कि हमने पहले से ही डिसाइड कर रखा है कि हमने ये क्वालिटी चाहिए, ये शेप साइज चाहिए, तो उसकी अकॉर्डिंग मेज़र किया जाता है जो आइटम बन गया है। तो जो Measurement करते हैं न्यूमेरिकल वैल्यूज़ में यूज़ होता है। फॉर एग्जांपल अगर हमने लेंथ यूज़ करनी है, लंबाई नापनी है, तो उसके लिए हम, अ, यानी कि अलग यूनिट यूज़ करेंगे, वेट के लिए अलग यूज़ करेंगे, टेम्परेचर के लिए अलग से यूज़ करेंगे, कलर वगैरह के लिए अलग कोड वगैरह यूज़ करेंगे। तो इस तरीके से Measurement क्या है, एक ऐसा, अ, you tool है जो कि हमें बताता है स्पेसिफिकेशन अबाउट द प्रोडक्ट। तो Measurement कहाँ पे यूज़ होता है? टेक्नोलॉजी, अ, डेवलपमेंट में। जैसे, अ, टेक्नोलॉजी जैसे जैसे कॉम्प्लेक्स होती जा रही है, टेक्निक ऑफ Measurement अलग-अलग आती जाती, अ, रही हैं, तो वो सोफिस्टिक, अ, सोफिस्टिकेटेड होती जा रही है, जिसकी वजह से अगर हमें मेज़र करना है सही तरीके से तो कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट को देखना होता है, क्योंकि आजकल कॉम्प्लेक्स चीज़ें आने लगी हैं, कॉम्प्लेक्स चीज़ों को मेज़र करना डिफ़िकल्ट होता है, तो बेसिक रिक्वायरमेंट फुलफिल होनी चाहिए Measurement के लिए। पहली तो है स्टैंडर्ड। तो स्टैंडर्ड यूज़ करे जाते हैं कंपैरिजन करने के लिए कि पर्पस क्या है और क्या वो accurately as per the purpose है या नहीं है। तो कॉमनली उसको एक्सेप्ट करना चाहिए, कॉमनली मतलब सभी जगह वो एक्सेप्ट होना चाहिए, एक्यूरेटली होना चाहिए पर्पस यानी कि वो काम जिसके लिए बनाया गया वो एक्यूरेटली होना चाहिए पूरा और हर जगह वो एक्सेप्ट होना चाहिए, मान्य होना चाहिए हर जगह। नेक्स्ट क्या है, apparatus used and method adopted must be provable, यानी कि ऐसा एपरेटस यूज़ करना चाहिए, ऐसे मेथड यूज़ करने चाहिए जो कि पहले से प्रूव हो चुके हैं, हाँ ये सही हैं, तो वही यूज़ होने चाहिए। Unit of Measurement क्या है, यानी कि Measurement ये पता लग गया फिजिकल कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू होती है जो कि मेज़र करने के लिए यूज़ की जाती है, अलग-अलग क्वांटिटी के लिए अलग-अलग यूनिट्स होती हैं, तो मेज़र यानी कि न्यूमेरिकल वैल्यू के अकॉर्डिंग यूनिट्स दी जाती हैं। तो यूनिट कैसे होती है फिजिकल क्वांटिटी की या जो भी Measurement की क्वांटिटीज़ हैं, तो जैसे जैसे मेज़र किए जाते हैं फिजिकल क्वांटिटी को magnitude as well as direction, तो स्टैंडर्ड मेज़र करना हर एक फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट्स के थ्रू किया जाता है, यानी कि यानी कि फिजिकल क्वांटिटी को मेज़र किया जाता है एक स्टैंडर्ड के द्वारा और उसको बोलते हैं यूनिट, यानी कि यूनिट दी जाती है उसको। तो आ, कुछ नंबर्स यूनिट्स हैं अलग-अलग जो ह्यूमन हिस्ट्री में यूज़ हुए हैं, अलग-अलग टाइप की यूनिट यूज़ हुई हैं, उनको इंटरनेशनली, नेशनली और अलग-अलग स्टैंडर्ड्स के थ्रू उसको दिखाया गया है। जो सिस्टम यूज़ होता है, जैसे कॉमनली यूज सिस्टम है जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑफ यूनिट यानी कि एसआई सिस्टम मेनली यूज़ किया जाता है। तो एसआई सिस्टम के अकॉर्डिंग मेनली अगर देखा जाए तो यूनिट्स को हम मोस्टली प्रेफर करते हैं यूज़ करना। तो जो एसआई सिस्टम है सेवन बेस यूनिट होती हैं और टू सप्लीमेंट्री यूनिट्स होती हैं। तो बेस यूनिट देखते हैं कौन कौन सी है और दो सप्लीमेंट्री यूनिट। तो बेस यूनिट देखो, ये तो क्वांटिटी यानी कि लेंथ को मेज़र करना है, मास को, टाइम को, इलेक्ट्रिक करंट को, टेम्परेचर या किसको मेज़र करना है, तो ये आ गई क्वांटिटी। और यूनिट उसकी क्या है, लेंथ को मेज़र करने के लिए मीटर में मेज़र करते हैं, तो उसकी एब्रीवेशन यानी कि स्मॉल एयर कैसे हम उसको डिनोट करते हैं स्मॉल टर्म में, यानी कि उसको स्मॉल एम से डिनोट किया जाता है। मास को किलोग्राम में यूज़ करते हैं एसआई सिस्टम में और केजी से डिनोट किया जाता है। टाइम को सेकंड में यूज़ करते हैं तो स्मॉल एस से डिनोट किया जाता है। इलेक्ट्रिक करंट एम्पियर में कैपिटल ए से डिनोट किया जाता है। टेम्परेचर केल्विन में यूज़ करते हैं, एसआई सिस्टम की बात हो रही है तो इसकी कैपिटल के से डिनोट किया जाता है। ल्यूमिनस इंटेंसिटी कैंडेला सीडी इसकी एब्रीवेशन है। Amount of substance mole then M O L dot यानी कि small M O L dot use किया जाता है एज ए एब्रीवेशन।
सप्लीमेंट्री यूनिट कौन सी है? प्लेन एंगल जो कि रेडियन में मेजर किया जाता है, R A D dot abbreviation short form में लिखते हैं। सॉलिड एंगल स्टेरेडियन यानी कि एस आर यानी कि small S R dot use करते हैं। तो कुछ ड्राइव्ड यूनिट्स होती हैं। ड्राइव्ड यूनिट वो यूनिट्स होती हैं जो हम बेसिक यूनिट से ड्राइव करते हैं, यानी कि निकालते हैं। फॉर एग्जांपल कुछ क्वांटिटी जैसे कि फोर्स है, फोर्स या फिर वेट। फोर्स या वेट क्या होता है? मास इंटू एक्स यानी कि एक्सेलरेशन होता है। फोर्स मास इंटू एक्सेलरेशन, तो मास और एक्सेलरेशन को ही है, मास को केजी और एक्सेलरेशन क्या होता है? वेलोसिटी पर यूनिट टाइम। तो वेलोसिटी की यूनिट मीटर, मीटर हो गई और टाइम की सेकंड हो गई। और एक्सेलरेशन वेलोस वेलोसिटी यानी कि मीटर और एक्सेलरेशन क्या हो जाएगी, एक बार और टाइम आ जाएगा, क्योंकि velocity per unit time, velocity की जो डिस्टेंस पर यूनिट टाइम होती है। तो इस तरीके से यानी कि वेलोसिटी क्या होती है, डिस्टेंस पर यूनिट टाइम, और एक्सेलरेशन क्या होती है, वेलोसिटी पर यूनिट टाइम। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी बाई टी, ये इसको वी को हटाएंगे तो या क्या आ जाएगा, डी बाई टी आ जाएगा ना, तो डी बाई टी, तो D by T square distance को मेज़र कर, करते हैं मीटर में, यानी कि जो लेंथ को मेज़र करते हैं मीटर में, और ये सेकंड स्क्वायर आ जाएगा। तो ये फोर्स को की यूनिट क्या आ जाएगी, किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर। लेकिन अगर हम इसकी ड्राइव, हमने क्या किया, इस वाले से हमने ड्राइव कर ली फोर्स की यूनिट न्यूटन, यानी कि एसआई सिस्टम में फोर्स की यूनिट न्यूटन है। Then stress या pressure, force divided by area होता है। अब फोर्स की न्यूटन आ गई तो एरिया से डिवाइड कर देंगे न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या फिर पास्कल, प्रेशर को पास्कल में यूज करते हैं। नेक्स्ट आ गया work, work force into distance, तो फोर्स की न्यूटन है तो न्यूटन मीटर आ जाएगा और इसकी एसआई यूनिट जूल है। तो इस तरीके से हमने यूनिट्स को ड्राइव किया है। पावर क्या आ जाएगी, वर्क डिवाइडेड बाय टाइम, तो जूल पर सेकंड आ जाएगी या फिर watt. Velocity distance per unit time, तो metre per second. Acceleration velocity per unit time, metre per second square. Frequency cycle per unit time, तो साइकिल पर सेकंड या हर्ट्स यूज करते हैं। ये शॉर्ट सिंबल्स हो गए यूनिट्स के। तो ये था डिस्कशन, I think आपको हेल्पफुल लगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना। मिलेंगे अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ में, तब तक अपना ख्याल रखना। Have a nice day.